हेलो स्टूडेंट्स, आपकी कक्षा 11 की विषय जो भूगोल है उसकी भूगोल की पुस्तक भारत भौतिक पर्यावरण, इस पुस्तक का अध्याय एक है भारत स्थिति। इसके पाठ्य पुस्तक के अंत में जो प्रश्न दिए हुए हैं उनके उत्तर बताऊंगा। आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको इस प्रकार के प्रश्नोत्तर मिलते रहें। सभी विषयों के धीरे धीरे डालूंगा मैं एक एक करके। तो सबसे पहला प्रश्न है, बहुवैकल्पिक प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा अक्षांशीय विस्तार भारत की संपूर्ण भूमि के विस्तार के संदर्भ में प्रासंगिक है? तो पहले प्रश्न का जो उत्तर है, चार ऑप्शन जो दिए हुए हैं उसमें ग सही है, आठ डिग्री चार मिनट उत्तर से सैंतीस डिग्री छः मिनट उत्तर पहले प्रश्न का उत्तर हो गया। दूसरा प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस देश की भारत के साथ सबसे लंबी स्थलीय सीमा है? तो चार ऑप्शन जो है बांग्लादेश, पाकिस्तान, चीन और म्यांमार। तो सबसे लंबी जो सीमा है वो बांग्लादेश के साथ है, तो सही उत्तर हो जाएगा इसका क, बांग्लादेश। तीसरा प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा देश क्षेत्रफल में भारत से बड़ा है? तो ये चारों जो देश दिए हुए हैं इनमें जो चीन है वो भारत से बड़ा है, तो इसका सही उत्तर हो जाएगा क, चीन। इसके बाद में चौथा प्रश्न है, निम्नलिखित याम्योत्तर में से कौन सा भारत का मानक याम्योत्तर है? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ग। ग इसका सही आंसर है, वो है बयासी डिग्री तीस मिनट पूर्व। अगला प्रश्न है, अगर आप एक सीधी रेखा में राजस्थान से नागालैंड की यात्रा करें तो निम्नलिखित नदियों में से किस एक को आप पार नहीं करेंगे? तो चार ऑप्शन जो आपके सामने दिए हुए हैं उसका सही उत्तर है ख, सिंधु नदी। अगला प्रश्न दो नंबर प्रश्न है, निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर तीस शब्दों में दीजिए। पहला है, क्या भारत को एक से अधिक मानक समय की आवश्यकता है और यदि हाँ तो आप ऐसा क्यों सोचते हैं? तो इसका हम उत्तर देते हैं हाँ, और ये इसलिए सोचते हैं क्योंकि भारत को एक से अधिक समय मानक समय की आवश्यकता है, क्योंकि देशांतर रेखाओं के मानों से स्पष्ट होता है कि इनके इनमें लगभग तीस डिग्री का अंतर है, जिससे हमारे देश के सबसे पूर्वी और पश्चिमी भागों के समय में लगभग दो घंटों का अंतर होता है। कुछ ऐसे देश हैं जिनमें अधिक पूर्व पश्चिम विस्तार के कारण एक से अधिक मानक देशांतर रेखाएं हैं। उदाहरण स्वरूप संयुक्त राज्य अमेरिका में सात मानक समय तथा सोवियत संघ में ग्यारह मानक समय निर्धारित किए गए हैं। अगला प्रश्न है, भारत की सबसे जो लंबी तटरेखा, भारत की तटरेखा काफ़ी लंबी है, तो उस लंबी तटरेखा के क्या प्रभाव हैं? तो भारत की तटरेखा है वो सात हज़ार पाँच सौ सत्रह किलोमीटर लंबी है। भारत तीन ओर से समुद्र से घिरा हुआ है और यहाँ बहुत से बंदरगाह जिनके नाम लिख रखे हैं, मुंबई, कोलकाता, चेन्नई, विशाखापट्टनम, कोची, तूतीकोरन, मरमगांव, मंगलुरु, कांडला, पारादीप, हल्दिया जैसे बड़े बड़े बंदरगाहों का भारत में विकास हुआ है।
जिनके द्वारा दूसरे देशों से समुद्री मार्गों से व्यापार होता है। भारत में लंबी तटरेखा होने के कारण भारत विश्व में मछली उत्पादन में महत्वपूर्ण स्थान रखता है। इसके अतिरिक्त समुद्री संसाधनों में खनिज तेल, नमक, मोती, मूंगा आदि की भी प्राप्ति होती है। साथ ही प्रायद्वीपीय भारत की जलवायु को सम बनाने में यह महत्वपूर्ण भूमिका निभाती है। तो आप अगर इसको उत्तर को थोड़ा छोटा करना चाहें तो आप ये जो बंदरगाह इनके नाम न लिख करके आप सीधा लिख सकते हैं भारत में बंदरगाह का विकास हुआ है। ठीक है, इतना लिख सकते हैं तो थोड़ा सा उत्तर आपका शॉर्ट हो जाएगा। तीसरा प्रश्न है वो है भारत का देशांतरीय फैलाव इसके लिए किस प्रकार लाभप्रद है। तो भारत अड़सठ डिग्री पूर्वी देशांतर से सत्तानवे डिग्री पूर्वी देशांतर के बीच फैला हुआ है, अर्थात भारत का देशांतरीय विस्तार है वो तीस डिग्री के लगभग है, जो हमारे देश के सबसे पूर्वी और सबसे पश्चिमी भागों के बीच लगभग दो घंटे का अंतर पैदा करता है। भारत का देशांतरीय फैलाव भारत में एक मानक समय रेखा बयासी डिग्री, जो साढ़े बयासी डिग्री पूर्वी देशांतर है, उसके चयन के लिए सुगमता प्रदान करता है। यदि भारत का देशांतरीय फैलाव बहुत अधिक होता तो हमें कई मानक समय कटिबंधों की आवश्यकता पड़ती, जिससे दैनिक कार्यों तथा आवागमन में अवरोध पैदा होता। इसके बाद में प्रश्न संख्या चार है, जबकि पूर्व में उदाहरणतः नागालैंड में सूर्य पहले उदय होता है और पहले ही अस्त होता है, फिर कोहिमा और नई दिल्ली में घड़ियां एक ही समय क्यों दिखती है? तो इसका उत्तर है, नागालैंड में सूर्य पहले उदय होता है और पहले ही अस्त होता है, लेकिन नई दिल्ली में सूर्योदय और सूर्यास्त बाद में होता है, लेकिन समय दोनों स्थान पर एक है। इसका मुख्य कारण यह है कि भारत के विभिन्न स्थानों के समय में अंतर न हो, इसके लिए बयासी साढ़े बयासी डिग्री जो है वो पूर्व याम्योत्तर को भारत की मानक याम्योत्तर चुना गया है। इसलिए भारत के विभिन्न स्थानों में सूर्योदय और सूर्यास्त के समय में अंतर होने के बावजूद घड़ी के समय में अंतर नहीं होता। चैनल को आप सब्सक्राइब कीजिएगा।